इस वीडियो में आप सुनेंगे पुनमासी व्रत कथा। द्वापर युग में एक समय माता यशोदा जगत के प्राणियों को नाना प्रकार के कलेशों से एवं विपतियों से पिडित देख उनके दुख से दुखी होकर उनका कल्यान करने की भावना से नंद नंदन ब्रजचंद मूरली मनुहर भगवान विश्नु के पाह जाकर अतिप्रेम से बोली हे गुपाल तुम ही सारे संसार के उत्पन करता एवं संहार करता हो तुमारी ही अनंद प्रभास से सूर्य और चंदरमा जग को प्रकाशित करते हैं तुमारी ही दया बिंदों स शुद्र सागर अपार जल से परिपून रहता है गंगा की पवित्रता तुम ही से है आकाश की अखंडता तुम ही से है और अगनी की परम प्रस्टंडता तुम ही से है हे मदुसुदन आज में जगत के प्राणियों में किसी को रोक से किसी को दरितता से किसी को वैधव्य से और किसी को निर्धंता के परभाव से पिडिते कर मेरा हिर्दय व्याकूल हो गया है। हे इस तरदेश्वर आप जगत के प्राणी मातर के दुख का निवारन करने वाला कोई सुगम उपाय बताने की कृपा किजिए जिसके दुआरा जगत के प्राणी दुख दारिद्र आधी व्याधियों से छुटकारा पाकर सुखी हो जाए। कठीन कलेशों से निर्भे हो जाते हैं और उन्हें सुख संपतियादी अटल स्वभागे की प्राप्ती होती है। इस व्रत की विदिया है। प्रात्यकाल ब्रह्म बेला में शैया त्याग सौच इत्यादे नित्य कर्म करके शुध स्वेत वस्त्र धारन करके पुजन की सामगरी कत्रित कर आम पल्ल युक्त कलश एवं गणनाय गणेंशी के प्रतिमा इस्थापित करके स्वस्ती वाचन करे और हाथ जोड़कर कहे कि हे करेंशी महराज मैं अमुक नाम, अमुक गोत्र, अमुक देश का निवाशी, अमुक कारे हेतु आपका आवाहन करता हूँ हे परमपुज समस्त विगनों के विनाश करने वाले मुझे दीन पर दयाद रिष्टी करते हुए पधारने एवं मेरा मनुरत पूरा करने की कृपा के जिए इसके बाद देवादी देव भगवान शंकर का निम्न प्रकार से शुड़ सुपचार पूजन करे जिसका विधान इस प्रकार है हे देवादी देव भगवान त्रिलोचन जिसके हाथों में भगवान शंकर का ध्यान मन में और उनका आवाहन करके कहें कि हे शंभू भगत वक्त सल मैं आपको आवाहन करता हूँ आप मुझ दीन पर अनुगरा कर पधारने की क्रिपा किजिए तत्पशात आसन प्रदान करके विने करें कि हे प्रभू आप इस आसन पर विरजमान होए तदुपरांद पादे अर्पित करता हुआ कहें कि हे समस्त जगत के संखार करता मुझ अकिंचन द्वारा अर्पित यह पादे स्विकार कीजिए पादे के बाद मस्तक पर तिलक लगा माले आर्पित करके निवेदन करें कि हे नात मुझ सेवक द्वारा समर्पित यह पुष पहार गले में धारन करने की क्रिपा कीजिए तदुपरांद कपूर, घी, मधु, दही, चीनी और दूध मिश्रित पं चामरित से स्नान करने के अनुकंपा कीजिए फिर वस्तरारपण करके मुझ पर परम अनुगरह कीजिए बाद में यग्योपवीत अर्पण कर प्राथना करें की हे देवेश यह उत्तम उत्तम यग्योपवीत धारन करने की परम क्रिपा कीजिए तद पशात केशर, कस्तुर पुष्पहार गले में धारण करने के क्रिपा किजे बाद में गाय का घी एवं कपास खिरूई से निर्मीत बत्ती बनाकर दीप जलावें और सुगंध हेत्तु धूपया मगरबत्ती प्रजलित करके विने करे कि हे देवेश मेरे समस्त मनों विकार नश्ट करके मेरे मन की अपार अंधकार को विनाश करके ज्यान का प्रकाश करने की क्रिपा किजे तो दुपरांद पंचमेव मिष्ठान पांच फल अरपित करके विने करने की हे जगदिश्वर आप मुझदास पर अनुगरह क जगदाधार यह तामुल पत्र गरहन किजे इसके बाद रितुफल समर्पित करके विने करें कि हे उमापति यह रितुफल गरहन करके शुब अकिंचन को अपने चरण कमलों की अविचल भक्ती प्रधान करें उपरोग्त वस्तुई अर्पित करके भगवान शंकर की मनयोग पुरुवक पूजा करें और एक सवाथ बार शिव जी के इन सोलह नामों का जब करें देवा दिव तिर्नेत्र शंकर विश्वनात उमारमण हे कामरुप सुशंभू भव भृतेश दारोन दुखहरन शीतिकंट उग्र शीवम श्रैल मून्ड चंद्रमोली विश्वभरन कीजे निहाल मिर्तिउजे अमर शशीशेशरम इस प्रकार भगवान भूतनात की पुजा करके प्रार्थना करें हे दयालुशंकर मुझ दास द्वारा अर्पित यह पुजा सामगरे स्विकार करो हे प्रभू मेरे मनोविकार दूर करके मेरे तेमीर आश्षादि धिर्दय में ग्यान और भक्ती का प्रकाश कीजे कथा प्रारंब अगर में अत्यंत प्रेम के साथ जीवन व्यतीत करते हुए घर धन धाने आदी से परिपून था किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी उन दोनों को केवल एक ही दूखता कि उन्हें कोई संतान नहीं थी जिसके कारण वे दोनों सदेव उदास रहते थे एक समय की बात है कि उस न धनेश्वर के घर से उसने कभी भी विख्षा नहीं ले योगी का यह नित्य कर्म जब धनेश्वर को ग्यात हुआ तो वह अपने को भागय ही जानकर अत्यन दुखी हुआ और एक दिन अतिश शुब्द होकर धनेश्वर साध्य की कुटिया पर जा पहुँचा और हाथ जो तो बोला नी संदान गक्ती का अन पावन नहीं होता है उसके ग्रहन करने से पातक लगता है इस खरण मैं तुम्हारे घर से भिक्षा नहीं लेता हूँ साध्य के ऐसे वचन सुनकर धनेश्वर की आखों से आसु बहने लगे और वह रोता हुआ साध्य के चरणों में लेट गया और बोला हे महराज आप सरवग्य हैं तीनों काल भूत भविश्य वर्तमान के ग्याता हैं आप मुझे कोई ऐसा सुगम उपाय बताने की कृपा कर जिसके द्वारा मेरा भागयोदय हो और मैं इस दुख से चुटकारा पा जाओ अर्थात मुझे भी पुत्र लाव हो धनेश्वर के ऐसे आर्त वचन सुनकर थोड़ी देर विचार कर मगने रहने के बाद योगी बोला हे ब्रहमड तुम महमाया चंडी देवी के उपासना क उनकी परमक्रिपास से तुमको अवशी ही पुत्र लाव होगा योगी का ऐसा आदेश पाकर धनेश्वर ने अपने घर पर आकर सारा हाल अपनी पत्नी को सुनाया और उसे परामर्श कर अपना घर त्याग तपस्या के लिए वन को चला गया और निरहार रहते हुए तेरा एक पुत्र होगा परन्तु वह 16 साल में काल कल्वित होगा तब धनेश्वर हाथ जड़कर बोला हे जगत जन्नी आप मुझे कोई ऐसा उपाय बताने की क्रिपा कीजिए जिससे वह पूर्णायू प्राप्त कर सके असमय में मिर्त्य को न प्राप्त हो तब चंडी दे सब्स निरहार रहने के बाद संधिया को एक आटे का दीपक बना स्वक्ष रूई की बत्ति एवं घी के संयोग से प्रजलित कर विधी पूर्भक शीवा सहित शीव का पूजन करना इस प्रकार 32 पूर्णामासी का वुरत करने से पुत्र चिराईव हो जाएगा अब तुम् आम के विक्ष में एक सुन्दर फल लगा दिखाई देगा पेंड पर चढ़कर तुम उसे तोड़ लाना और जिस दिन तुम्हारी पत्नी रितु इस नान के पास्चात स्वक्ष होबे उसे खिला देना इससे तुम्हारी कामना पूर्ण होगी इतना कहकर देवी अंतरधान हो गई प्रातः देवी के कहनुसार सामने ही याम के पेड़ पर एक सुन्दर फल लगा देख धनेश्वार पेंड पर चढ़ गया और सौधानी से फल तोड़कर नीचे उतर आया फिर प्रसंदता के साथ अपने घर जाकर सारा हाल अपनी पत्नी को सुनाया दैव योग से उसकी पत्नी उसी दिन रिति उस्तनान के बाद स्वक्ष्य हुए थी उसे ने शंकर जी का बाराम बारिस मरण करके पहा फल खाया और देवी की परम क्रिपा से गर्वती हो गई नो मास पशात दसवा मास प्रारम होते ही उसे एक चंदर कांती के समान सुन्दर एवं स्वस्त पुत्र उत्पन हुआ देवी की गर्वा होने कारण दोनु पत्ति पत्नी ने उसका नाम देव दास रखा और अतियंत प्रेम से उसका पालान पोशन करने लगे अब वह बालक चंदर काला के समान बड़ा होने लगा देवी की गरिपा से वह बालक पढ़ने लिखने आदी में अतिनी पुर्था जब वह साथ वर्ष का हुआ तो धनेशोर ने अपनी पत्नी को पुनमासी वरत का इसमरण दिलाया और दोनु पति पत्नी नियम पुरवक पुनमासी का वरत करने लगे इस प्रकार धीरे धीरे 15 वर्ष वितीत हो गए और देवदास ने 16 वर्ष में पैर रखा तब धनेशोर अपनी पत्नी से बोला कि कथा अनुसार देवदास 16 साल का होते ही काल कलवित हो जाएगा किन्तु यह हम अपनी आखों से कैसे देख सकें मेरा हिर्दे तो अभी से विदिर्न हो रहा है तब पत्नी ने परामर्ष दिया कि मेरी राय से देवदास को उसके मामा के साथ शिवनगरी काशी भेज दिया जाए वह वहीं रहकर विद्या धहन भी करेगा और जिन भगवान शंकर की कृपा से हमें यह पुत्र प्राप्त ह दूआ है वहीं इससे पूर्ण आयू परदान करेंगे इस प्रकार आपस में विचार करके देवदास के मामा को बुला कर दोनों को काशी के लिए रहाना किया और दोनों पति पत्नियों उसकी कुशलता की कामना है तो पर नीमा का वुरत करते हुए दिन वितीत करने लगे भावर का समय आया उसके कुछ देर पूर्वी ही दूले पर पत्रगात का ऐसा प्रबल आक्रमन हुआ कि दूले के पिता आदी संबंधी अत्यंत विकल हो गए तब किसी ने परामर्ष दिया किसी धरमशाला की अमुक कमरे में वर के अंदरूप एक यूवक ठहरा है उसे किस देर के लिए मुझे प्रदान करे जिससे मेरे पुत्र के विवाह कारे संपन हो सके तब उसके मामा ने कहा कि करन्यादान के समय मधूपर्क के आदी जो कुछ भी मिलेगा तो हम मैं ले लूँगा यदि आपको यह बात स्विकार हो तो मेरा भांजा आपके कारे दू प्रस् दिया किन्तु देवदास मारे संकोच के भोजन न कर सका और मन में विचार करने लगा कि यह दूसरे की इस्तरी और इसके साथ भोजन करने से इसका धर्म नश्ट हो जाएगा इस सोच के मारे उसकी आखों में आसु छलक उठे यह देह कर वह कन्या बोली हे नात आप किसली देवदास हैं मुझे अपनी दासी जानकर बताने की क्रिपा केजिए तब देवदास ने वर के पिता एवं अपने मामा से जो वारता हुई थी वह सब उसे बतला दी तब करन्या बोली मैंने देव द्वीज अगनी एवं अनेक संबंधियों के समक्ष आपको पती के रूप देजिए तब करन्या बोली है स्वामी आप मेरी चिंता न किजिए यदि मैं धर्म पत पर अडिक हूँ तो इश्वर मेरा कल्यान करेगा आप इसकी चिंता त्याकर प्रेम से भोजन करो तब देवदास ने उसके साथ भोजन कर शयन किया और प्रातह ब्रहम बेला में ही शय त्याकर पत्नी को जगाया और उसने प्रेम पुर्वक बोला है भागिनी अब मैं तुमसे विदा होकर जनवासे में जा रहा हूँ यदि परमात्मा की क्रिपा से जीवित रह गया तो अवश्य मिलूँगा वैसे मेरे मिर्थू एवं जीवन जानने के लिए तुम अपने भ संसार में नहीं रहा अत्ह संतोष के साथ मर्यादा का पालन करना इतना कह पत्नी से विदा होकर देवदास अपने मामा के पास जा पहुंचा और दूनों मामा भांजे उसी समय काशी यातरा पचल पड़े और कूश का आलबाद काशी में जा पहुंचे इधर सवेरा होते ही बारात विदा की तयारी होने लगी और समस्त वरातियों एवं वर के साथ वर का पिता मंडप में जा पहुंचा तब उस कन्या ने वर को देखकर अपने पिता को अपने पास बुलाया और बोला कि आपने जिस वर के साथ मेरा विवाह किया है वह यह नहीं है अता यह मेरा प तथा मैंने क्या-क्या गुप्त बातें इसे बताई थी वह सुना दे यदि सत्य होगा तुम्हें जान लोगी कन्या के ऐसे बचन सुनकर पक्षगात से पीडित वह वर लज्जित हो गया और समस्त बारातियों के साथ वापस चला गया काशी जी में निवास करती हुए एक वर काली पड़ गई परतु उस वीश का प्रभाव देवदास पर न हुआ क्यूंकि उसकी माता ने 32 पूर्ण माशी का अपना संकल पूरा कर चुकी थी अतह देवदास के प्राण न निकले और वह जीवित रहा शाप के निश्क्रिया होने का समचार जब यम्राज को ग्यात अचानक उसकी दृष्टी यम्राज पर पड़ी तो वह उनके आगमन का कारण जानने की उत्सुकता को न दवा सके और यम्राज के पीछे चल दिये अपने प्रयासों से उनके आने का अभिप्राय ग्यात कर लिया और यह समचार देने के लिए वह देवाधी पती शंकर के पास पहुँचे और विस्तार से सारी बात भवानी शंकर को सुनाया त्रिकाल दर्शी शिव जी ने अपनी योगिक शक्ति से उसकी माता द्वारा वरतों का संकल्प यम्राज के आगमन का सारा हाल गिर्जा को कह सुनाया यह सुनकर गिर्जा मातरी व्यता से वतीत हो शीव जी से बोली कि हे स्वामी मेरी वीने है कि आप उस अबोध देवदास को अभेदान दिजे क्योंकि वह आपकी श्रणागत है और उसकी माता ने भी आपकी पूजा करते हुए 32 पुर्णवासियों का व्रत किया है इसलिए उ वक्सल भगवान शीव ने गौरा के ऐसे वचन सुनकर हर्शित हो देवदास के स्थान पर गये जहां वहां प्राण ही निश्चल पड़ा था उसके मुह में एक अम्रित बुन डालकर अंतरधान हो गये और देवदास सोय हुए व्यक्ति के समान उट पैठा और अपने मामा से कहा कि सुलहवा साल भगवान की क्रीपा से पूरा हो गया इसलिए अब घर चलना चाहिए यह विचार करके घर के लिए चल दिये इधर उसकी पत्नी उसके आदेश के अनुसार नौपलिका का पिंग्ण लगा नित्य पावन जल से सिंचती हुई अपने पती के ध्यान में मगन रहती थे जब यह मराज ने देवदास के प्राण निकाले तब नौमलिका के मुर्जाय हुए पुष्पों को देखकर वह ती व्यथित हो गई और कुछ का अलबाद ही जब देवदास को शिवजी जीवित कर दिये तब वन मलिका के पुष्प पुनह सुरक्षी तेव पुर्व परभाजुक्त हो गए यहां देखव आनंदा तिरक में अपने पिता के पाह जाकर बोली हे पिता जी मेरे प्राण नात जीवित हैं और आप मेरी विंती पर ध्यान दीजे और उनका पता लगाने का प्रेत्न कीजे अभी बाप बेटी में यह बात हो ही रही थी कि कि बाहर से समाचाल मिला कि आपका दमाद देवदास आपके द्वार पर आ गए हैं तब दोनों बाप बेटी परम प्रसन्द हो शीव जी का गुडगान करने लगें और अपने सम्मंधियों को एकत्र कर सबके समक्ष उसकी परिक्षा करके और परिक्षा में भली भाती जब कन्या सहीत विदा कर दिया देवदास पत्नी तथा मामा के साथ अपने गाउं जा पहुंचे घर में पहुंचकर पत्नी सहीत माबाप के श्रणों में शीष नवाया माबाप परम प्रफुलित हुए और दोनों को अनेका श्रिवात देकर गले से लगा लिया धनेश्वर ने इस तरी आश्रद्धा भक्ति से इस व्रत को करती हैं वह वैधाव्य की विषम व्याधी से मुक्त हो अटल सभाग्य वत्य हो शकल सुखों की अधिकारणी होती हैं मिरे इन वचनों में लेश मात्र भी संशय नहीं है व्रत करने वाला चाहे इस्तरी हो या पुरुश नंद भोग कर अंत में आवागमन रहित होकर शिवलोग को प्राप्थ होता है। इस व्रत को सदेव अगहन, माग, अत्वा वैसाख मास की पुर्ण मासी से प्रारम करना चाहिए। तथा पौश और भादरपत की पुर्णिमा को व्रत नहीं करना चाहिए। यह श्यास्त्रा अनुसार वर्जीत है। व्रती को चाहिए कि जब उसके संकल्प अनुसार व्रत स पूर्ण हो जाए या उसका मनुरत पूर्ण हो जाए तो उसका उद्यापन करें और जिस दिन उद्यापन करना हो उस दिन ब्रह्म वेला में शयात्याग नित्य कर्म से निवरीत हो शुद्ध इस्तान में चोका लगाकर आटे का धीपक पना उसमें शुद्ध की तथा बत् प्रकार पूजन के बाद आचारी को दक्षिना देकर संतूश्च करें बाद ने प्रसाद वित्रित करके भजन करता हुआ रात्री को जागरन करें और प्रातहकाल शीव जी की आर्थी करके विसरजन करें बुर्य शंकर भगवान की जय